हेलो फ्रेंड, नमस्ते, welcome back once again on my channel. मैं हूं किरण। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन हेयर केयर डीआईवाई लेकर के आई हूं। आपको पसंद आएगा, बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा दोस्तों। आपके बाल हो जाएंगे बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत, लंबे, काले, घने, मुलायम। और अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा बेरुखी, बेजान है तो ये वाला नुस्खा ट्राई ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों, आज मैं बताने वाली हूँ अलसी के बीज यानी कि फ्लैक्स सीड्स, जिसको हम तीसी भी कहते हैं। इसके फ़ायदे हमारे बालों के लिए क्या-क्या होते हैं दोस्तों। हमारे बालों को बहुत ही खूबसूरत बनाता है, हमारे बालों में एक अलग सी लेयर ऐड कर देता है, जिसकी मदद से हमारे बालों की जो बेरुखी पन जो होता है, अक्सर बे बेजान दिखते हैं, दो मुँहे हो जाते हैं, वो सारी समस्या जो है दूर हो जाती है अलसी के बीज से। दोस्तों, हमारे बालों को नेचुरली कंडीशनिंग का काम करता है और हमारे बालों में एक अलग सी चमक लेके आता है, हेयर ग्रोथ को बहुत ही ज़्यादा प्रमोट करता है फ्रेंड्स। तो बहुत ही अच्छा होता है अलसी के बीज। तो चलिए इसका डीआईवाई तैयार करते हैं। तो डीआईवाई को तैयार करने के लिए आपको किसी भी बर्तन में एक ग्लास या फिर डेढ़ ग्लास पानी ऐड करना है। डेढ़ ग्लास एटलीस्ट पानी रखे दोस्तों। और पानी में क्या करना है, सबसे पहले आपको दो चम्मच जो है अलसी के बीज यानी कि तीसी यानी कि फ्लैक्स सीड्स को डाल देना है दोस्तों। और डालने के बाद इसको अच्छे से उबालना है। उबालने के का जो समय है आपको पाँच से सात मिनट का होना चाहिए। बहुत ज़्यादा लोग, बहुत सारे लोग इसका क्या करते हैं, जल नुमा बना करके अपने बालों पे लगाते हैं। तो जल नुमा बना करके भी आप लगा सकते हैं, या फिर हल्का सा पहले आपको जैसे कि जल बनाने के लिए थोड़ा सा ज़्यादा बॉयल करना पड़ता है, लेकिन समटाइम्स क्या होता है, बहुत ज़्यादा स्टिकी होने की वजह से बहुत सारे लोगों को इरिटेशन भी होती है और कभी पर वो स्टैंड करने में भी प्रॉब्लम होती है। तो पूरी तरीके से जल में ना कन्वर्ट हो, इसके लिए आपको ज़्यादा टाइम इसको ना उबालें और पाँच से सात मिनट तक उबालने तक ही ये काफ़ी बढ़िया कंसिस्टेंसी में आ जाएगा, जो कि आपको आपके बालों के लिए इस्तेमाल होगा फ्रेंड्स। तो इस तरीके से कम से कम आप इसको पाँच से सात मिनट तक अच्छे से उबालें। हल्का हल्का जब आपके हाथ में ये चिपकने लगे, बहुत ही ज़्यादा नहीं, हल्का हल्का, जब हल्का हल्का चिपकने लगे तो उसी टाइम पे आपको क्या करना है, गैस को तुरंत से बंद करके और तुरंत इसको छान ले। नहीं छानिएगा तो क्या होगा, बहुत ही जल्दी ये जेली फॉर्म में आ जाएगा और फिर ये छनेगा नहीं दोस्तों, दिक्कत हो जाएगा। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी एकदम पानी जैसी है ना, तो सेम इसी कंसिस्टेंसी का होना चाहिए। आप देख सकते हैं अंदर का ये धीरे धीरे से जो है जेली फॉर्म में आना शुरू हो चुका था। ये देखिए इसके सारे बीज एक दूसरे से चिपकने लगे हैं। तो इस, इसी टाइम पे आपको इसको अच्छे से छान लेना है। अगर जेली फॉर्म में नहीं बनाना है, जेली फॉर्म में बनाना है तो आपको थोड़ा सा अच्छे से बॉयल बॉयल करना पड़ेगा। तो काफ़ी अच्छे से पहले इसको हम ठंडा कर लेते हैं। ठंडा करने के बाद आपको क्या करना है, लेना है विटामिन ई की कैप्सूल। विटामिन ई दोस्तों हमारे बालों को नेचुरली कंडीशनिंग करता है, हमारे बालों से बेरुखीपन को दूर करता है, हमारे बालों से हर तरह की समस्या को दूर करता है, हमारे बालों की ग्रोथ को बहुत ही ज़्यादा प्रमोट करता है, हमारे बालों में लेकर के आता है नेचुरल कंडीशनर, हमारे बालों की बेरुखीपन को दूर करके हमारे मेरे बालों को बहुत ही खूबसूरत सिल्की शाइनी बनाता है दोस्तों। किसी भी केमिस्ट के शॉप पे आपको ये मिल जाएगा। If you फोर हंड्रेड करके किसी भी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा। आप वहाँ पे बोलिएगा मुझे विटामिन ई की कैप्सूल चाहिए, मिल जाएगी। और अगर दोस्तों अगर नहीं मिलती है तो आप क्या करें, ऑनलाइन भी इसको परचेज़ कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है। तो दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, एक कैप्सूल लेकर के उसके अंदर का आपको इस तरीके का विटामिन ई जो है निकाल करके और इस वाले पानी के अंदर डाल देना है, जो कि मैजिकल पानी है दोस्तों, बिल्कुल भी मजाक में नहीं लीजिएगा। बहुत ही बढ़िया पानी है, बहुत ही ज़बरदस्त पानी है। तो इस पानी में आपको एक कैप्सूल को डाल करके अच्छे से इसको मिक्स कर देना है और ये जो पानी बनेगा ना एकदम से ज़बरदस्त और बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त पानी बनेगा। तो दोस्तों आपको इस पानी को किस तरीके से इस्तेमाल करना है मैं आपको पूरा पूरी से अच्छे से इस वीडियो में बताती हूँ कि आपको इस पानी को किस तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए। बहुत ही मैजिकल पानी है, ज़बरदस्त पानी है। तो दोस्तों इसको इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि आप अपने बालों को अच्छे से शैम्पू करके वॉश कर ले, धो ले। इससे आपका बाल बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाएगा और जब आपका बाल बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाएगा तब इस वाले पानी से सिंपली आपको अपने बाल को धो लेना है, रिंच कर लेना है दोस्तों। बहुत ही अच्छे से इस पानी से धो ले अपने बालों को और उसके बाद इसको बिल्कुल भी नॉर्मल पानी से ना धोएं, एज it is अपने बालों पे लगा रहने दें। आप इस्तेमाल करके देखिए फ्रेंड्स, आपके बाल की खूबसूरती आप खुद भी महसूस करोगे। आपके बाल इतने ज़्यादा सुंदर, बहुत ही खूबसूरत, सिल्की शाइनी दिखेंगे। बालों की खूबसूरती, बेरुखीपन जो होती है वो ख़त्म हो जाएगी। बाल आपके बेहद सुंदर, घने, मुलायम दिखेंगे दोस्तों। आजमा के देखिए, बहुत ही मैजिकल फार्मूला है, बहुत ही ज़बरदस्त फार्मूला है। मैंने खुद भी ट्राई किया है और बहुत ही ज़्यादा फ़र्क दिखता है। ट्राई ज़रूर करिए और अगर आपको लगे कि आपको आज का ये वीडियो हेल्पफुल है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए लोगों के साथ, दोस्तों के साथ। और भी ऐसे वीडियोज़ अगर आप हमारे चैनल पे देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप मुझे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म रील्स पे फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे। Thanks.